मैंने अक्सर देखा है कि पानी के साथ आपका बर्ताव बहुत पवित्र है। मैंने अभी देखा, जब आप पानी पीते हैं, आप उसे बहुत श्रद्धा से छूते हैं, जैसे हम भगवान की फ़ोटो को छूते हैं। तो वह क्या है? वह क्या है जिसके बारे में आप हमें बताना चाहते हैं?
देखिए, आप उन भगवानों में श्रद्धा रखते हैं जिन्हें आपने नहीं देखा है। मैं उस भगवान में श्रद्धा रखता हूँ जिसे मैंने देखा है। जो खाना आप खाते हैं, जो पानी आप पीते हैं, जिस हवा में आप सांस लेते हैं, जिस मिट्टी पर आप चलते हैं, ये वो चीजें हैं जो आपको जिंदा रखती हैं। आप उसी से बनी हैं।
हाँ।
आपका शरीर ही उससे बना है, है ना?
हाँ। मैंने आपके एक इंटरव्यू में सुना, आपने कहा यह जीवन बनाने वाला तत्व है।
क्या ये नहीं है? ये एक जीवन बनाने वाला तत्व है।
बिल्कुल सच है।
तो अभी आपके जीवन में सबसे कीमती चीज कौन सी है?
खुद जीवन।
जीवन ही है, कुछ और नहीं।
हाँ, बिल्कुल।
आप अभी जिंदा हैं, बस। तो तीन दिन अगर हम आपको पानी की एक बूंद भी ना दें और मैं भगवान के भेष में आऊं, जो भी भगवान आप चाहती हैं, आप गणपति को पसंद करती हैं, मैं गणपति के भेष में आऊं, हाँ, आप क्या मांगेंगी?
हाँ। पानी।
पानी, और क्या। तो हम हमेशा से इस बारे में जागरूक रहे हैं कि जल एक जीवन है, ये एक जीवित शक्ति है। अगर ये जीवित नहीं है तो ये आपको कैसे जीवित रखता है? अगर हवा में जीवन नहीं है तो वो आपको कैसे जीवित रखती है? ये आपके जीवन का आधार है। लेकिन तथाकथित भौतिक विज्ञान लंबे समय से इससे इनकार करता रहा है। पानी बस एच टू ओ है, ये सब बकवास है वगैरह। लेकिन अब आप देखिए, मेरे ख्याल से पिछले कुछ सालों में किसी को नोबेल पुरस्कार मिला, लोग कह रहे थे सद्गुरु आपको ये पढ़ना चाहिए। मैंने कहा मैं नहीं पढ़ूंगा। हम हजारों सालों से ये कहते आ रहे हैं, क्योंकि हमें हमेशा से ये पता है कि जल जीवन है और हम जानते हैं कि पानी में याददाश्त होती है। दक्षिण भारत में हम पानी को एक खास तरह से रखते हैं, हम उसे एक खास तरह के बर्तन में रखते हैं। हम लोग पानी के बर्तन की भी पूजा करते हैं।
मैंने अभी-अभी आपको वह करते हुए देखा। यह ऐसी चीज़ है जो हमें अपने बच्चों को सिखाना चाहिए।
अगर आप उसके प्रति श्रद्धा नहीं रखते जो आपके जीवन का स्रोत है, तो आप कौन सी दूसरी चीजों के प्रति श्रद्धा रखते हैं? वो सब खोखली श्रद्धा है। आप एक ऐसी चीज के प्रति श्रद्धा रखते हैं जिसे आपने देखा नहीं है, सिर्फ इसलिए कि किसी ने आपको सिखाया।
सच है, एकदम सच।
नहीं, मैं उन सब चीजों के प्रति श्रद्धा रखता हूं जो मेरे लिए मायने रखती हैं। पानी, मिट्टी, हवा, भोजन, लोग, लोग, आदमी, औरत, बच्चा, पशु, पेड़, सब कुछ। मैं उन सब के प्रति श्रद्धा रखता हूं क्योंकि मैं जानता हूं कि यही अभी हमारा जीवन बना रहे हैं।
तो महत्वपूर्ण ये है कि आप एक जीवन हैं, ये एक बुनियादी सच है, बाकी सब आपकी कल्पना है, है ना? आप मुख्य रूप से एक जीवन हैं, बाकी सब आपके दिमाग में बनता है। आप दिमागी हकीकत को भूल से अस्तित्व की हकीकत समझ रही हैं, यही असली समस्या है जो आपके दिमाग में चल रहा है। क्या आपको लगता है ये सच है? माफ कीजिए, आप सिनेमा में हैं तो मैं ये उदाहरण दे सकता हूं। लोग जाकर एक सिनेमा थिएटर में बैठते हैं, लाइट बंद है, रोशनी में वो काम नहीं करेगा। लाइट बंद करके सिनेमा देखिए, उसमें डूब जाइए, फिल्म का आनंद लीजिए। जब वो खत्म होता है तो उन्हें बाहर आना चाहिए। लेकिन बहुत से लोग सोचते हैं ये सच है। इंसानों के साथ यही हो रहा है। आपके दिमाग में एक सिनेमा थिएटर है, वो तमाम खराब निर्देशित फिल्में देख रहा है
सच है।
और आप सोचने लगते हैं कि ये हकीकत है। नहीं, ये सिर्फ आपकी दिमागी बकवास है। तो आपका दिमागी नाटक, आप सोच रहे हैं कि अस्तित्व का सच है, यही हमारी इन सभी समस्याओं की जड़ है। तो आज आप किसी दूसरे भगवान की पूजा करती हैं, ये आपकी दिमागी चीज है, जो इस पर निर्भर है कि आप किस संस्कृति में, किस परिवार में पैदा हुई हैं, उसी के अनुसार आप ऊपर किसी भगवान को देखती हैं, है ना? हर कोई ऊपर ही देखता है, तो वो सब बादलों के अगल-बगल में होंगे। मैं पूछ रहा हूं,
मेरा मतलब है ये सब तो कल्पना है।
तो ये आपके दिमाग में सच है, लेकिन पानी अस्तित्व की सच्चाई है। अगर एक दिन आपको पीने के लिए पानी न मिले, वो दिमागी नहीं है। तो कावेरी पुकारे कोई दिमागी चीज नहीं है, ये अस्तित्व के बारे में है, ये वास्तविक है।